असत्य पर सत्य के प्रतीक महापर्व दशहरा की तैयारियां Jhansi में पूरे जोरों पर हैं। आप इतने भी देख सकते हैं, ये तीन पुतले Ravana, Meghnath और Kumbhkaran के तैयार कर दिए गए हैं। लगभग पैंसठ से सत्तर फीट इनकी हाइट है और साथ ही आप नीचे ध्यान से देखेंगे तो आपको 140 फीट लंबी सोने की लंका यहाँ दिखाई देगी, जो बेहद फिलहाल खूबसूरत लग रही है, लेकिन ये भी जलाई जाती है क्योंकि Ravana दहन के साथ ही उनकी लंका का भी दहन हुआ था, उसे भी दिखाया जाता है। और इसके साथ ही इस मेला ग्राउंड में, जो किले का मेला ग्राउंड है, यहाँ पे खास तौर से आतिशबाजी की प्रतियोगिता होती है। आप देख सकते हैं यहाँ पे कारीगर लगे हुए हैं जो आतिशबाजी को सेट कर रहे हैं, किस तरीके से ये सुंदर आतिशबाजी होती है। और खास तौर से Jhansi के बगल के जिले जालौन और उरई से लोगों को बुलाया गया। हम इनसे बात करेंगे। बाबूजी, क्या नाम है आपका?
राजा राम।
कितने साल से ये काम कर रहे हैं पटाखे का?
अरे हमें बहुत साल हो गई, अब तो बंद करने लगी।
अच्छा, और भी लोग हैं जी।
बड़ा।
आपका क्या नाम है? आप कहाँ से आए हैं?
रामनारायण।
कहाँ से आए हैं?
जालौन से।
अच्छा, और कितने साल से काम कर रहे हैं पटाखे का प्रतियोगिता?
करीब बीस बीस साल से। बीस साल से।
तो आपने देखा है किस तरह के जालौन से लोग आए हैं। और जो आपका नाम क्या है?
हमारा नाम अरविंद है।
तमाम ऐसे लोग हैं जो पटाखों का काम करते हैं और पटाखों के लिए यहाँ पर लगाने के लिए आए हैं। साथ ही ये पूरा तीन Ravana तैयार किए गए हैं, पैंसठ फीट से सत्तर फीट इनकी हाइट है। और इसके साथ ही आप देखेंगे तो इस पूरे मेला ग्राउंड में तैयारियां जोरों पे चल रही हैं। यहाँ पर शाम को लगभग पाँच बजे के आसपास राम और Ravana का जुलूस पहुंचेगा। उसके बाद राम और Ravana का यहाँ पे युद्ध होगा। हम इसके आयोजक अशोक जैन जी से बात करेंगे, जानेंगे। अशोक जी, क्या कुछ तैयारियां हैं दशहरा महोत्सव को लेके, क्या कुछ खास रहने वाला है इस बार?
हमारे यहाँ आज बुंदेलखंड Dussehra कमेटी के सौजन्य से अभी आप मेरे सीधे हाथ की तरफ देख रहे होंगे पंडाल में रंगोली, मेहंदी और फैंसी ड्रेस की प्रतियोगिता जारी है। इसके तुरंत बाद ही लगभग साढ़े चार पौने पाँच बजे सामने जो शनिदेव का मंदिर है, यहाँ से राम Ravana का जुलूस, अ, भ्रमण करता हुआ मैदान में आएगा। आज का यहाँ फील्ड का मुख्य आकर्षण यह आपके उल्टे हाथ की तरफ जो दिख रही है, चार सौ फीट लंबी लंका, बीस फीट ऊंची ये है। और हेलीकॉप्टर द्वारा हमारे संपूर्ण अतिथियों पर पानी और फूल की वर्षा होगी, ये मुख्य आकर्षण है। और हमारे इसमें विशेष तौर पर आपने देखा होगा सामने बड़ा मंच है, इस पर सौ आदमियों के बैठने की व्यवस्था है, जिसमें सत्तर हमारे सहयोगी धनराशि सहयोगी देने वाले अतिथिगण बैठते हैं। बाकी हर राजनीतिक पार्टी के हमारे अतिथिगण होंगे, हमारे यहाँ धर्माचार्य होंगे, सभी का इंतजाम मैंने मेन मंच पे कर रखा है। उसके साइड में जो आप देख रहे हैं पत्रकार गैलरी, फिर हमारे अतिथियों का और अधिकारियों की फैमिली के लिए गैलरी, और सामने लाल कुर्सियां जहाँ डली हैं, ये वीवीआईपी पास वालों के लिए व्यवस्था है। बहुत सुचारू व्यवस्था हमारी कमेटी कर रही है।
आपने सुना, बताया अशोक जैन जी ने कि पिछले कई सालों से हर साल आयोजन होता है और इस साल भी बेहद खास होगा। खासतौर से हेलीकॉप्टर से अतिथियों पर पुष्प वर्षा की जाएगी और इसके साथ ही ये पूरी र-, सोने की लंका जलेगी और इन तीन जो पुतले हैं, असत्य के जो प्रतीक हैं, जो तमाम प्रतीक हैं, उनका दहन होगा और असत्य पर सत्य की जीत का ये महापर्व दशहरा मनाया जाएगा। local18 की तरफ से आप सभी को दशहरा की हार्दिक शुभकामनाएं। Jhansi से शाश्वत सिंह की रिपोर्ट।